हमने बहुत से योगियों के बारे में पढ़ा है जो समय की यात्रा करते हैं एक सेकंड के एक हिस्से में वे भारत से चीन चले गए ऐसा ही कुछ हुआ था लेकिन उन दिनों कोई चीन नहीं चाता था सिर्फ आजकर लोग चीन जा रहे हैं वे एक सेकंड के एक हिस्से में यात्राय कर सकते थे क्या ऐसी यात्रा मन या शरीर के साथ होती है या क्या ऐसी यात्रा संभव है यात्रा करने की कोई जरूरत नहीं है समय और स्थान आपके मन के द्वारा पैदा किया हुआ ब्रहम है अगर आप उसके पार चले जाएं तो फिर यहां और वहां नहीं होगा अभी और तब नहीं होगा और अगर आप वैसे हैं और लोग ग्रहन करने के लिए तैयार हैं देखे फिलहाल मान लीजिये हमारे पास एक ट्रांस्मिटर हो ये वाकए अभी हो रहा है मैं यहां बोल रहा हूँ ये तारे मुझ से जुड़ी हुई नहीं है देखे कोई तार नहीं है मैं यहां बोल रहा हूँ और ये हर जगा सुनाई दे रहा है हां बिना तारों के क्योंकि ये ट्रांस्मिट हो रहा है ट्रांस्मिट होने की वज़े से जो मैं बोल रहा हूँ वो हर जगा सुनाई दे रहा है तो खुद को ट्रांस्मिट करने की शमता यानि आप कितना ट्रांस्मिट कर सकते हैं बस इसी पर निर्भर करता है कि आप कितने नहीं है क्या ये शारीरिक है, क्या ये मांसिक है, क्या ये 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 वो है ये सारे बटवारे आपके मन ने किये हैं क्या आप स्पष्ट रूप से बता सकते हैं कि आपका शरीर कहा है और आपका मन कहा है हम सिर्फ समझने के लिए उस तरीके से बात कर सकते हैं बोध पाने के लिए नहीं, अनुभव पाने के लिए नहीं आप अपने मन को या शरीर को या किसी भी अन्य हिस्से को अलग से महसूस नहीं कर सकते हैं न। अगर आप में मन नहीं होता तो क्या आप शरीर का अनुभव कर पाते हैं हम नहीं तो क्या आप जानते हैं कि अभी आपका मन कहा हैं क्या आप जानते हैं नहीं तो बस आप हैं क् सμज़े, बाकी हर चीज कलपना है बस आप काफी है बहुत सारी चीजों की कलपना मत कीजिए क्योंकि आप केवल इस पूरे मुद्दे को उलज़ा रही है सुलजाने के बज़ाए आप मुद्दे को उलज़ा रही है आप इसे जटिल बना रही है तो समय, स्थान, ये सभी चीजं़ें आपके दिमाग में हैं इनका अस्तित्व नहीं है अगर आप बस यहाँ बैठें और अपने मन के शिकार न बने तो जो यहाँ है वो वहाँ है और जो वहाँ है वो यहाँ है आप कहीं नहीं गए, सब कुछ यहीं था, बात बस यहीं है